मनोहर पारकर को हाल ही में फूट पॉइसनिंग की वजह से मुंबई के लिलावती अस्प PATAL में भरति करवाया गया था वहीं अब मुंबई के लिलावती हॉस्पिटल ने स्टेटमेंट जारी कर मनोहर पार्कर को कैंसर होनी की खबर को अफवाह बताया है इस बीच प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी भी मुंबई में थे तो उन्होंने भी पारेकर से लीलावती अस्पताल में जाकर मुलाकात की थी बता दें कि आज कुछ अंग्रेजी वेबसाइट ने पारेकर की कैंसर होनी की खबर को ब्रेक किया था जिसके बाद अब लीलावती हॉस्पिटल ने इसका खंडन कर दिया है हाला कि स्टेटमेंट में मनोहर पारेकर के अगनाशाई में कैंसर होने का कोई जिक्र नहीं हुआ है कुछ इस रेपोर्ट की मुताबिक मनोहर पारेकर के अगनाशाय में हुआ कैंसर चौथे स्तर पर पहुँच गया है और वे अब डॉक्टरों की निगरानी में हैं मुख्यमंत्री पारेकर का इलाज डॉक्टर पी जगननात की देखरेक में चल रहा है पारेकर को 15 फरवरी की रात को अगनाशाय में सूजन की शिकायत के बाद मुंबई के लिलावती अस्पताल में भरती करवाया गया था वहीं एक अन्या अंग्रेजी वेबसाइट जनता का रेपोर्टर ने दावा किया है कि मनोहर पारेकर कैंसर से गुजर रहे हैं और उनकी स्थिती गंभीर है इस रेपोर्टर की मताबिक हॉस्पिटल ने पारेकर के कैंसर होने की बात का खंडन भी नहीं किया है देश और विदेश की हर तरह की न्यूज को हिंदी में सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल लोकमत न्यूज हिंदी को सब्सक्राइब करना ना भूले